Hello everyone, मैं हूं जेसन रवि, सत्य और सिनेमा की आवाज और summary of cinema में आपका स्वागत करता हूं। फ्रेंड्स, आज हम the Fabelmans movie का रिव्यू करेंगे। ये फिल्म आज ही रिलीज हुई है सिनेमाघरों में। फिल्म को डायरेक्ट किया है one of the greatest directors of all time Steven Spielberg ने। ये फिल्म लूजली बेस्ड है उनके खुद के लाइफ पर और उन्होंने ये फिल्म को अपने पेरेंट्स को डेडिकेट किया है। फिल्म फॉलो करती है फेबलमैन्स, एक मिडिल क्लास जूइश परिवार को। यंग स्पीलबर्ग के वर्जन का नाम है सैमी, उसके पापा का नाम है बर्ट, जिसको प्ले किया है पॉल डैनो ने। मॉम का नाम है मिट्जी, जिसको प्ले किया है मिशेल विलियम्स ने। इनके अलावा सैमी की तीन छोटी बहनें भी है। कहानी शुरू होती है जब बर्ट और मिट्जी सैमी को एक picture the greatest show on earth दिखाने ले जाते हैं। पिक्चर के एंड में एक ट्रेन क्रैश होती है और वो देखकर सैमी अचंभित हो जाता है। ट्रेन के खिलौने का सेट बनाकर वो उसे पिक्चर वाले सीन की तरह बार बार क्रैश कराता है। तब मिट्जी उसे एट एम एम कैमरा में ये सीन शूट करने का आइडिया देती है और यहाँ से सैमी का फिल्म मेकिंग को लेकर ऑब्सेशन शुरू होता है। सैमी धीरे धीरे फिल्म मेकिंग के प्रोसेस को एक्सप्लोर करने लगता है। आगे जाकर हमें पता चलता है कि मिट्जी का बर्ट के कोवर्कर और बेस्ट फ्रेंड बेनी के साथ अफेयर है। बेनी को प्ले किया है सेथ रोगन ने। कैसे सैमी समय के साथ अपनी फैमिली प्रॉब्लम से डील करता है और अपने पैशन को फॉलो करता है, ये देखने के लिए आपको फिल्म देखनी होगी थिएटर्स में। फिल्म को प्रोड्यूस किया है क्रिस्टिन क्रीगर, स्टीवन स्पीलबर्ग और टॉनी कुशनर ने। जॉन विलियम्स, जो म्यूजिक के जगत में स्पीलबर्ग के इक्विवेलेंट है, उनका स्कोर बहुत ही वार्म और सेंसिटिव है। फिल्म आर्टिस्टिक पैशन और पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज को निभाते वक्त जो कॉन्फ्लिक्ट अराइज होती है उसे दिखाती है। पैशन फॉलो करने में सैमी इतना मशगूल हो जाता है कि वो अपनी पर्सनल रिस्पॉन्सिबिलिटीज भूल जाता है और यही बात सैमी के अंकल बॉरिस अपने पर्सनल एक्सपीरियंसेस से उसे समझाते हैं। बॉरिस को प्ले किया है जूड हिर्श ने। सैमी के parents left brain right brain का कॉम्बिनेशन है। पापा ज्यादा मेथोडिकल है, प्रैग्मेटिक है और मॉम काफी फ्री स्पिरिटेड है, एडवेंचरस है। सभी ने बढ़िया परफॉर्मेंसेस दिए हैं फिल्म में, स्पेशली मिशेल विलियम्स ने और जूड हर्श ने। दोनों को नॉमिनेशंस भी मिला है एकेडमी अवार्ड के लिए। साथ ही में पॉल डैनो, सेथ रोगन और गैब्रियल लाबेल के परफॉर्मेंसेस भी यादगार हैं। एक्टिंग के अलावा ये फिल्म को और दो नॉमिनेशंस मिले हैं एकेडमी अवार्ड के लिए, वो है बेस्ट डायरेक्टर के लिए और बेस्ट फिल्म के लिए। ये फिल्म स्पीलबर्ग की सिर्फ ऑटोबायोग्राफी ही नहीं पर एक लव स्टोरी भी है सिनेमा और फिल्म मेकिंग के लिए, और हमारा मानना है कि आप सबको ये फिल्म देखनी चाहिए बड़े पर्दों पर। सो वेल फ्रेंड्स, ये था the Fabelman film का रिव्यू आपके लिए। कोई थॉट्स हो तो कमेंट्स में बताना। अगर लाइक, सब्सक्राइब और नोटिफिकेशन बेल दबाई है तो गॉड ब्लेस you, और अगर नहीं दबाई तो प्लीज दबा दीजिए और हमारे एफर्ट्स को सपोर्ट और एंकरेज कीजिए। रिव्यू को स्टीवन स्पीलबर्ग के फैन दोस्तों के साथ शेयर करना। फिलहाल के लिए मैं जेसन रवि विदा लेता हूँ। Thank you, शुक्रिया और जय हिंद।